भले वैक्सीन आ गई है, वैक्सीनेशन प्रोसेस शुरू हो चुका है, लेकिन अभी भी सावधानी जरूरी है। आज से देश में सबसे बड़ा टीकाकरण अभियान शुरू हो चुका है और अधिक से अधिक लोगों को वैक्सीन देने की कोशिश की जाएगी, लेकिन डॉक्टर्स और एक्सपर्ट वैक्सीन लगने के बाद भी सावधानी बरतने की सलाह दे रहे हैं।
सोलह जनवरी यानी शनिवार से दुनिया का सबसे बड़ा टीकाकरण अभियान शुरू हो चुका है, जिसके बाद भारत भी ब्रिटेन और अमेरिका समेत उन देशों की श्रेणी में आ गया है जहां Corona Virus के खिलाफ टीकाकरण अभियान चलाए जा रहे हैं। भारत में सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में टीकाकरण केंद्र बनाए गए हैं, जहां लोगों को टीके लगाए जाएंगे। रिपोर्ट्स के मुताबिक शुरुआत में सभी टीकाकरण केंद्रों पर रोजाना करीब सौ लोगों को वैक्सीन लगाई जाएगी। लेकिन अगर आपको लगता है कि आप तुरंत मास्क से पीछा छुड़ा सकते हैं, यात्रा कर सकते हैं या उन सबसे मिल सकते हैं जिनसे आप महामारी के चलते एक साल से नहीं मिले, तो डॉक्टर्स और संक्रामक सेल विशेषज्ञों ने तथ्यों के आधार पर चेतावनी दी है कि जिंदगी इतनी जल्दी पहले की तरह सामान्य नहीं होगी। विशेषज्ञों के मुताबिक वैक्सीन मिलने के बाद भी जरूरी है कि आप घर पर ही रहें, सोशल डिस्टेंसिंग बनाए रखें, दूसरी डोज का इंतजार करें और उसके बाद कम से कम पंद्रह दिनों तक उम्मीद के मुताबिक वैक्सीन के पूरी तरह प्रभावी होने का इंतजार करें। विशेषज्ञों के मुताबिक हर व्यक्ति को टीके की दो खुराक लेनी होगी, जो अट्ठाईस दिन के अंतराल पर दी जाएगी। दूसरी खुराक लेने के दो हफ्ते बाद Corona के खिलाफ एंटीबॉडी विकसित होती है। ऐसे में वैक्सीन लगने के बाद भी कोविड नियमों का पालन करते रहना जरूरी है, जब तक कि एंटीबॉडी विकसित नहीं हो जाती। टीका लगने के बाद विशेषज्ञ जो सावधानी बरतने की सलाह दे रहे हैं, उनके मुताबिक Corona से बचने के लिए जिन नियमों का पालन हम अभी कर रहे हैं वो वैक्सीन के बाद भी करें। मास्क पहनना, छह फीट की सुरक्षित शारीरिक दूरी रखना और हाथ धोना जारी रखें। टीका लगने के बाद हर्ड इम्यूनिटी बनने में वक्त लगता है, इसलिए सावधानी जरूरी है। साओ पाउलो यूनिवर्सिटी के मेडिसिन विभाग के प्रोफेसर डॉक्टर जॉर्ज कलील कहते हैं, पहली खुराक लेने के बाद एक महीने का इंतजार करें, उसके बाद दूसरी खुराक लें। इस दौरान कम से कम पंद्रह दिनों तक Corona से बचाव के जरूरी नियमों का पालन करते रहें। वैक्सीन लेने और एक से डेढ़ महीने तक सारे एहतियात बरतने के बाद भी जिंदगी को आम पटरी पर लौटने में समय लगेगा। जब तक ज्यादा से ज्यादा लोगों को टीका नहीं मिल जाता, तब तक सारे एहतियात बरतना जरूरी है। दरअसल देश में एक बड़ी आबादी को Corona की वैक्सीन लगनी है, जिसमें काफी वक्त लग सकता है। Corona Virus से बचने के लिए ये जरूरी है कि ज्यादा से ज्यादा लोगों को वैक्सीन लग जाए। आपके आसपास के जितने ज्यादा से ज्यादा लोगों को वैक्सीन लग जाएगी, उतना ही आप वायरस से सुरक्षित रहेंगे। इसलिए टीकाकरण के दौरान भी आपको पूरा एहतियात बरतना है, सावधानी बरतनी है और ये सावधानी पहली डोज के बाद और भी ज्यादा तब तक बरतनी है जब तक दूसरी डोज ना लग जाए। Special desk, total news.